आज हम एकदम नए तरीके से पालक और सूजी के अप्पे बनाएंगे। अप्पे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आते हैं, साथ ही काफ़ी हेल्दी होते हैं। तो चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं।
नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर हम एक बंच पालक को अच्छे से धोकर उबलते हुए पानी में डालेंगे और इसे दो मिनट के लिए उबाल लेंगे। पालक को दो मिनट से ज़्यादा नहीं उबालेंगे वरना ये ओवर कुक हो जाएगी। दो मिनट के बाद आप इसे पानी से निकाल लीजिए और तुरंत ही ठंडे पानी से वॉश कर लीजिए ताकि ये ओवर कुक ना हो और तुरंत ही ठंडी हो जाए। अब हम पालक को मिक्सर के जार में लेंगे, साथ ही इसमें एक इंच अदरक, एक हरी मिर्च और थोड़ा पानी डालकर इसे पीस लेंगे। लीजिए, मैंने पालक को पीसकर तैयार कर लिया है। अब हम एक बाउल में डेढ़ कप सूजी लेंगे। अब इसमें आधा कप दही और पिसी हुई पालक डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ज़रूरत के अनुसार इसमें पानी डालेंगे। मैंने यहाँ मिक्सर के जार में पानी लेकर इसमें ऐड किया है। देखिए, हमें इस तरह से गाढ़ा बैटर बनाकर तैयार करना है। अब हम इसे ढककर 15 मिनट तक रेस्ट करने देंगे। 15 मिनट में सूजी अच्छे से फूल जाएगी। 15 मिनट के बाद हम इसमें दो चम्मच गरम किया हुआ तेल डालेंगे। तेल डालने से नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनेगा। अब आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें कुछ बारीक कट की सब्जियां डालेंगे। मैं इसमें एक प्याज, आधा शिमला मिर्च, एक टमाटर और एक ग्रेट किया गाजर डाल रही हूँ। यहाँ पर आप सब्जियाँ अपने पसंद के अनुसार ले सकते हैं। अब इसमें आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक, आधा नींबू का रस और काफ़ी सारा हरा धनिया डालकर इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ बैटर मुझे थोड़ा थिक लग रहा है, इसलिए मैं इसमें टू टेबलस्पून पानी और डाल रही हूँ। अब इसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेकिंग सोडा आप तभी डालें जब आप नाश्ता बनाने वाले हों।
नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर अप्पे पैन लिया है, इसमें थोड़ा थोड़ा ऑयल डालेंगे। अब थोड़ा थोड़ा मिक्स किया हुआ राई, जीरा और तिल डालेंगे और इन्हें अच्छे से चटकने देंगे। अब एक एक चम्मच बैटर लेते हुए पैन को अच्छे से फिल कर देंगे। देखिए, हमने पैन को अच्छे से फिल कर लिया है। तो अब हम इसे ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक पका लेंगे। अप्पे को पकते हुए अब दो मिनट हो चुके हैं। तो अब हम ढक्कन को हटाएंगे और इन पर दो दो बूंद ऑयल डाल देंगे। अप्पे अब एक साइड से अच्छे से पक चुके हैं, तो अब इन्हें पलट देंगे। यहाँ आप गैस का फ्लेम हाई नहीं कीजिएगा वरना ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। अब बिना ढके लो टू मीडियम फ्लेम पर इन्हें दो से तीन मिनट तक और पका लेंगे ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं।
देखिए, अब अप्पे जो हैं दोनों ही साइड से अच्छे से पक चुके हैं और काफ़ी क्रिस्पी हो गए हैं। तो अब इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे अप्पे बनाकर तैयार कर लेंगे। अब पालक और सूजी के बहुत ही हेल्दी और टेस्टी अप्पे बनकर तैयार हैं। आप इन्हें अपने पसंद की किसी भी चटनी के साथ सर्व कीजिए, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं।